Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Genius Doctor Black Belly Miss. Chapter 301 to 310। Aditi ने अलंकृत लकड़ी के मनके पर अधिक विचार नहीं किया था क्योंकि यह एक रिंग स्पिरिट के उपयोग के लिए एक वस्तु थी और उसके पास इसके लिए कोई उपयोग नहीं था। लेकिन इस रात मनका ने अजीब तरह से रिएक्ट किया था। वह मनका जो आमतौर पर ठंडा रहता था, गर्मी की लहरें बिखेरने लगा। अदिति ने मनके को अपनी हथेली में रखा और मशालों और चंद्रमा के प्रकाश के नीचे वह वास्तव में अलंकृत लकड़ी के मनके से निकलने वाली धुंध के धुंधले और हल्के निशान देख सकती थी। धुंध बहुत फीकी थी और इससे पहले कि आप इसे देख पाते, आपको बहुत मुश्किल से घूरना पड़ा। अदिति के सामने जड़ी बूटी के बिस्तर पर हल्की धुंध फैल गई और जड़ी बूटियों को थोड़ा थोड़ा करके ढक लिया। अचानक अदिति की आंखों में चमक आ गई क्योंकि उसने अपने शरीर में प्रवाहित होने वाली आध्यात्मिक ऊर्जा में उल्लेखनीय वृद्धि महसूस की। यदि उसे उस आध्यात्मिक ऊर्जा का वर्णन करना होता जो एक झील के रूप में स्नो लोटस की खेती करते समय अवशोषित होती थी, तो सामान्य जड़ी बूटियों द्वारा प्रदान की जाने वाली ऊर्जा सिर्फ एक करचुल होगी और थोड़ी अधिक कीमती जड़ी बूटियां उसे बाल्टी भर प्रदान करेंगी। लेकिन अब वह जिस आध्यात्मिक ऊर्जा को अवशोषित कर रही थी, वह अचानक हवा की धारा में बह गई थी। यह एक झील के बराबर नहीं हो सकता है, लेकिन एक जलधारा एक करछुल या बाल्टी से कई गुना अधिक बेहतर थी। इस खोज ने अदिति को हैरान कर दिया और उसने तुरंत लिटिल लोटस को बुलवाया। जल्दबाजी में बुलाए गए लिटिल लोटस को जगाए जाने के बाद भी उनींदापन था और उसके कोमल गोलमटोल चेहरे पर घबराहट दिखाई दे रही थी। उसने अपनी आंखें मली और एक बड़ी बड़ी जम्हाई ली क्योंकि उसके छोटे पैर मिट्टी में अस्थिर रूप से खड़े थे। मालकिन, आपको किसी चीज के लिए मेरी जरूरत थी? नींद में नन्हे लोटस ने अपना सिर खुजाया। ऐसा लग रहा था कि वह कभी भी अपने पैरों पर सो जाएगा। अलंकृत लकड़ी के मनके को क्या हो रहा है? अदिति ने नन्हे कमल के आधे मनका धकेला। अलंकृत लकड़ी के मनके को देखकर नन्हा कमल खिल उठा और उसकी नींद के सारे विचार चले गए। उसने लालसा में इसे देखा और अनिश्चित रूप से इसे उठाया। व्यापक रूप से मुस्कुराते हुए उसने मोती को अपने पेट पर रगड़ा। मैंने आपको इतने लंबे समय तक नहीं देखा था, मैंने आपको बहुत याद किया। अलंकृत लकड़ी के मनके को अपनी आंख के पास लाते हुए नन्हा लोटस दांतों से मुस्कुराया। अदिति की भौहें टेढ़ी हो गई और वह बाहर पहुंची और छोटे कमल को पकड़ लिया जो अलंकृत लकड़ी के मनके से पूरी तरह से विचलित हो गया था और उसकी आंखों में देखा। गंभीर रहो। अदिति की ओर आंखें झपकाता हुआ खड़ा हो गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसने क्या गलत किया है। अदिति ने खुद को शांत किया और अलंकृत लकड़ी के मनके की पहले की विचित्र प्रतिक्रियाओं को धैर्यपूर्वक समझाया। लिटिल लोटस ने सुना और सिर हिलाया, बुद्धिमान दिखने की कोशिश की और कहा, यह बहुत सामान्य है। एमेलिस्ट वुडन बीड पौधे आधारित रिंग स्पिरिट के उपयोग के लिए था और प्लांट आधारित रिंग स्पिरिट पौधों से अभिव्यक्तियां थी। यह दिया गया है कि जब यह पौधों पर आधारित रिंग स्पिरिट पर प्रतिक्रिया करता है तो यह सामान्य पौधों और फूलों पर भी प्रतिक्रिया करेगा।
लेकिन सामान्य पौधों और फूलों में पर्याप्त आध्यात्मिक शक्ति नहीं होती है और उनमें चेतना नहीं होती है, और इसलिए वे खेती के लिए अलंकृत लकड़ी के मनके की शक्तियों का उपयोग करने में असमर्थ होते हैं, लेकिन फिर भी यह उन्हें तेजी से बढ़ने में मदद करेगा। लिटिल लोटस ने एक जानबूझकर सार्थक विराम लिया और अलंकृत लकड़ी के मनके को उतना ही ऊंचा रखा जितना कि उसका ठूंठदार फ्रेम पहुंच सकता था और कहा, दिन में अलंकृत लकड़ी का मनका पृथ्वी और आकाश से ऊर्जा को अवशोषित करेगा और जब रात आएगी, अगर अवशोषित आध्यात्मिक ऊर्जा की खेती नहीं की जाती है, इसे फैलाया जाएगा और अलंकृत लकड़ी के मनके द्वारा छोड़ी गई आध्यात्मिक ऊर्जा सबसे पौष्टिक चीज है जो आप पौधों को दे सकते हैं। यह कहकर छोटे कमल ने अपनी नाक सिकोड़ ली। कितनी बड़ी बर्बादी, इतनी आध्यात्मिक ऊर्जा यहाँ, और वे सभी इन सामान्य पौधों को खिला रहे थे। यह भगवान के उपहार को इस तरह से बर्बाद करना एक उपहास था। लिटिल लोटस के लिए अज्ञात उसकी लंबी व्याख्या ने अदिति को बहुत प्रभावित किया था। यदि अलंकृत लकड़ी का मनका वास्तव में काम करता है जैसा कि लिटिल लोटस ने कहा था, तो यह न केवल पौधों पर आधारित रिंग स्पिरिट के लिए उपयोगी होगा, बल्कि वह अलंकृत लकड़ी के मनके की अनूठी शक्तियों को भी उधार ले सकता है और हिडन क्लाउड पीक के भीतर जड़ी बूटियों का उपयोग कर सकता है। अपनी आध्यात्मिक शक्तियों का विकास करें। यह उस समय की तुलना में धीमी गति से था जब उसने लिन पैलेस में समाहित किया था, लेकिन वर्तमान प्रतिबंधित परिस्थितियों में अलंकृत लकड़ी के मनके के प्रवर्धन के बाद उपलब्ध हुई आध्यात्मिक ऊर्जा ने अदिति को सुखद आश्चर्यचकित कर दिया था। अलंकृत लकड़ी के मनके के साथ उसकी आध्यात्मिक शक्तियों का विकास किंग युन कबीले में बिताए गए समय के भीतर बहुत धीमा नहीं होगा। नन्हे लोटस के नन्हे हाथों से अलंकृत लकड़ी के मनके को उठाते हुए अदिति ने महसूस किया कि मनका अभी भी थोड़ी सी गर्मी उत्सर्जित कर रहा था और अचानक उसके दिमाग में एक आकर्षक राक्षसी चेहरा प्रकट हुआ। उस वक्त अदिति ठिठक गई। अदिति के मुंह से बमुश्किल सुनाई देने वाली फुसफुसाहट में शब्द निकले क्योंकि उसने अपना सिर लटका लिया और उसके चेहरे पर एक भ्रूभंग पैदा हो गया। उसने अचानक जून वू याओ के बारे में क्यों सोचा? अदिति को समझ नहीं आया कि क्यों, और चेहरा जल्दी से फीका पड़ गया। उसने इसे मिटा दिया और अलंकृत लकड़ी के मनके के साथ आध्यात्मिक ऊर्जा को अवशोषित करना जारी रखा। छाया के भीतर छिपा हुआ गुप्त रूप से अदिति की रक्षा कर रहा था, ये शाह खड़ा था। अदिति द्वारा बमुश्किल तीन शब्द फुसफुसाए जाने से वह स्तब्ध रह गया। यह बहुत नरम था, लेकिन उसने जो सुना उसके बारे में निश्चित था। क्या वह उनके भगवान का कल्पना नाम नहीं था? उस समय ये शाह का हाथ टिमटिमाया और उसकी उंगली के आकार का एक काला सांप उसकी आस्तीन से जमीन पर गिरा। उसने अपने कपड़ों से कागज निकाला और कुछ लिखा और सांप को निगलने से पहले उसे पैराफिन मोम से सील कर दिया। उसने सांप को घास में फिसलते हुए देखा और वह जल्द ही गायब हो गया और ये शाह ने अचानक एक लंबी आह भरी। मेरे नाथ, मैं आपकी सबसे ज्यादा मदद कर सकता हूँ। उस रात के बाद दिन में अदिति कभी कभार ही जड़ी बूटी की क्यारियों के आसपास नजर आती थी, लेकिन रात में जब बाकी सब दिन के लिए निवृत्त हो जाते थे तो अदिति जड़ी बूटी की क्यारियों की ओर चलती हुई नजर आती थी। अदिति की अजीबोगरीब हरकतों के खिलाफ जो युवक उसके साथ एक ही समय में भर्ती हुए थे, वे केवल फुसफुसाते हुए चुपके से गपशप करते थे और अब खुले तौर पर अदिति के खिलाफ जाने की हिम्मत नहीं करते थे। कियाओ चू ने एक दो बार अदिति का पीछा किया था, लेकिन उसने देखा कि वह केवल जड़ी बूटियों को काटती और काटती थी और उसे यह बेहद उबाऊ लगा और उसने ऐसा करना बंद कर दिया।
उसने उस समय का उपयोग हुआ याओ को परेशान करने के लिए किया। के में बदलने के बाद कांगजू हुआ याओ का दैनिक कार्य अहंकारी और ठंडा मोर्चा बनाना था और इत्मीनान से जीवन व्यतीत करते हुए शिष्यों पर हावी होना था। रात हो या दिन, कियाओ चू खिड़की से चुपचाप अंदर चढ़ जाता और हुआ याओ के कमरे में अचानक दिखाई देता। इस रात हुआ याओ ने बिस्तर पर जाने की तैयारी के लिए अपने कपड़े बदले ही थे कि उसने बदमाश को फिर से खिड़की से अंदर आते देखा और उसका चेहरा भयावह हो गया। वाह भाई हुआ, मुझे वो मत देखो, दर्द होता है। कियाओ चू ने अपनी आंखों को ढक लिया और हुआ याओ की आंखों से छिप गया। हुआ याओ के हाथ में लकड़ी की कंघी धूल में धंस गई। तुम यहाँ फिर से क्या कर रहे हो? हुआ याओ ने बेवकूफ का गला घोंटकर मार डालने की लालसा की। कियाओ चू उसके लिए गुस्से के अलावा कुछ नहीं लाया, क्या उसे चढ़ाने के लिए कोई और नहीं मिल सकता? कियाओ चू दिखावटी ढंग से टेबल पर बैठ गया और पीने के लिए एक कप पानी डाला। मैं यहाँ सिर्फ स्थिति देखने आया हूँ। तुम दोनों ने पहले जो प्लान बनाए थे वह तो अच्छे ही लग रहे थे, पर इतने दिनों से कुछ हो क्यों नहीं रहा है? छोटी अदिति बस फार्मेसी के अंदर रहती है या जड़ी बूटियों के बिस्तरों और घूरने के लिए दौड़ती है, और आप पूरे दिन आराम से जीवन व्यतीत करते हैं। हम कब अभिनय करने जा रहे हैं? मैं मरने के लिए ऊब जा रहा हूँ। कियाओ चू को यह समझ नहीं आया। कई दिन पहले जब उन्होंने अपनी योजना बनाई थी तो सभी बहुत उत्साहित थे, लेकिन उसके बाद उन दोनों ने आगे कुछ नहीं कहा था। यू के बीच संघर्ष को भड़काएंगे और इस प्रक्रिया में किंग यून कबीले का सफाया कर देंगे। लेकिन वे क्यों नहीं चल रहे थे? हुआ याओ ने गहरी सांस ली। उसने महसूस किया कि उसे यहाँ इस डोल को स्पष्ट रूप से समझाना होगा या उसे मौत के घाट उतार दिया जाएगा। किन यू कल हिडन क्लाउड पीक पर आ रही है, हुआ याओ ने कहा। खबर पर कियाओ चू की आंखें चमक उठीं। क्या यह अंत में शुरू होने वाला था? वापस जाओ और अदिति को बता दो। देखें कि क्या उसे कुछ तैयार करने के लिए हमारी जरूरत है। साजिश के पीछे अदिति का दिमाग था और हुआ याओ को लगा कि अदिति को इसके बारे में जानने की जरूरत है। दोनों इतनी देर से ही इंतजार कर रहे थे। कियाओ चू को अंतः निष्क्रियता की अवधि का कारण समझ में आया। हुआ याओ ने अभी के का रूप ग्रहण किया था कांगजू, और यद्यपि वह जानता था कि के कांगजू थे, उनके व्यक्तित्व और तौर तरीकों को पूरी तरह से कॉपी करने के लिए उन्हें और समय चाहिए था। इसके अलावा के कांगजू बल्कि सांठगांठ कर रहा था और अपनी इच्छा से किन यू के पास लगभग कभी नहीं गया था, और अगर वे सीधे किन यू तक गए थे और अपना अनुरोध किया था तो किन यू को संदेह हो सकता है, इसलिए वे पीछे हट गए थे और किन यू के लिए इंतजार कर रहे थे उनके पास आओ। हुआ याओ ने सहमति में सिर हिलाया। कियाओ चू उत्तेजित हो गया। जरूर, मैं अब जाकर छोटी अदिति को बताता हूँ। कियाओ चू तुरंत उठा और खिड़की से फिसलकर अदिति को खबर सुनाते हुए दौड़ा। हुआ याओ के मुंह का कोना हिल गया क्योंकि उसने खुली खिड़की को देखा, यह सोचकर कि वह अगले दिन लोगों से इसे सील करवाएगा। कियाओ चू सीधे अदिति को खोजने के लिए उड़ गया और जैसा कि उसने उम्मीद की थी, बच्चा खुद को जड़ी बूटियों के बिस्तरों में व्यस्त कर रहा था। वह अदिति के पास गया और उत्साह से बोला, किन यू हुआ को देखने के लिए आ रहा है। कि कांगजू और भाई हुआ ने मुझसे पूछा कि क्या आपको कुछ भी तैयार करने के लिए हमारी जरूरत है। अदिति उठ खड़ी हुई, उसकी आंखें समझ में स्पष्ट थी।
हुआ याओ में लाए और हुआ याओ को सुनिश्चित करे कि यह उनकी चर्चा के दौरान बैठक में मौजूद रहे। अदिति ने अचानक कहीं से एक छोटी काली बिल्ली पैदा कर दी और बिल्ली अपनी गोल आंखों से कियाओ चू को गौर से देख रही थी। कियाओ चू दंग रह गया और उसने छोटी काली बिल्ली को थोड़ा जाना पहचाना पाया। क्या वह आपकी रिंग स्पिरिट है? उसे आखिरकार याद आया। जब उन्हें भूमिगत कक्ष वाली इमारत में फेंका गया तो बिल्ली शेल्फ के पीछे छिप गई थी, लेकिन उसके बाद उसने बिल्ली को नहीं देखा था। बिल्कुल नहीं, किन यू को इससे कुछ गलत नहीं लगेगा। छोटी काली बिल्ली कभी भी रिंग स्पिरिट नहीं थी और उसके पास कभी भी रिंग स्पिरिट जैसी कोई आध्यात्मिक शक्ति नहीं थी। किन यू को कुछ भी अलग महसूस नहीं होगा और वह उसे केवल एक साधारण काली बिल्ली के रूप में देखेगा। कियाओ चू ने सिर हिलाया और काली बिल्ली को सहलाने के लिए अपनी बिल्ली के पास पहुंचा और उसने अदिति से पूछा, क्या तुम्हारी रिंग स्पिरिट वही काला जानवर है जो पहले प्रकट हुआ था? वह राजसी काले जानवर को नहीं भूला था जो भूमिगत कक्ष में दिखाई दिया था। हिस, छोटी काली बिल्ली ने अपने पंजों को कियाओ चू के फैले हुए हाथ पर धमकी भरे तरीके से बढ़ाया और उसने झट से उसे पीछे हटा लिया। कियाओ चू ने फिर घूर कर देखा, उसकी भावनाएं आहत हुई, गर्वित फरबॉल को। वह अचानक रुक गया जब उसने बिल्ली की छाती पर सोने के फर की एक बिजली के आकार की शिखा देखी। काले जानवर पर पहले वही चीज देखकर उसे याद आया और यह एक ही आकार का था और एक ही स्थिति में था। यह कियाओ चू को विश्वास नहीं हो रहा था कि वह क्या सोच रहा था और उसने छोटी काली बिल्ली पर उंगली उठाई, उसकी आंखों में झटका था। हाँ, अदिति अनुमान लगा सकती थी कि कियाओ चू क्या सोच रहा था और उसने आसानी से उसके लिए इसकी पुष्टि कर दी। कियाओ चू अपना मुंह खोलकर वहीं खड़ा रहा, उसे अपने सदमे को व्यक्त करने के लिए शब्द नहीं मिले। छोटी काली बिल्ली ने रिंग स्पिरिट का संकेत नहीं दिया और कियाओ चू ने निष्कर्ष निकाला कि ऐसा नहीं है। लेकिन एक काली बिल्ली जो एक काले जानवर में बदल सकती थी, फिर भी कोई साधारण बिल्ली नहीं थी। उसे नहीं पता था कि अदिति क्यों चाहती थी कि वह छोटी काली बिल्ली को हुआ याओ के पास भेजे, लेकिन वह वैसा ही करेगा जैसा अदिति ने कहा था। उसे पता चला था कि मूक बच्चा जो ज्यादा नहीं बोलता था, वह ऐसी चीजें करता था जो सामान्य लोग समझने की उम्मीद नहीं कर सकते थे, और उसने अनुमान लगाया कि भाई हुआ भी इस बार अदिति के फैसले का कारण नहीं समझ पाएंगे। एक बिल्ली लाओ। किस कारण के लिए? एक और बात, अदिति ने कहा, जैसे अचानक याद आ रहा हो। क्या? कियाओ चू ने अदिति की तरफ देखा, कुछ और चौंकाने वाली बात सुनने का इंतजार कर रही थी। कल मेरे कमरे के बाहर पहरा देना और किसी को अंदर जाने की अनुमति न देना। स्वयं भी शामिल है। अपनी बात कहकर अदिति मुड़ी और काली बिल्ली को गोद में लेकर चली गई। कियाओ चू अवाक रह गया क्योंकि उसने अदिति को वापस गायब होते देखा। अदिति के अचानक चले जाने से उसका हाथ हवा में लटक गया। उन्हें अदिति के कमरे में प्रवेश करने से रोके जाने पर कोई आपत्ति नहीं थी, लेकिन उन्हें कम से कम बिल्ली को तो छोड़ देना चाहिए था। अगर उसे अदिति के कमरे में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होती तो वह भाई हुआ के पास बिल्ली नहीं ला पाता। कम से कम जाने से पहले यह स्पष्ट कर दें। अगली सुबह भोर में अभी भी सोया हुआ कियाओ चू अपने दरवाजे पर एक कान छिदवाने वाली खरोंच की आवाज से बुरी तरह से चौंक गया था। गुस्से से दरवाजा खोलते हुए कियाओ चू ने केवल छोटी काली बिल्ली को अपने सामने मासूमियत से बैठा हुआ पाया। क्या आपके स्वामी ने आपको आने के लिए कहा? कियाओ चू ने आकाश की ओर देखा और पूर्वी आकाश में बिजली चमक रही थी।
अन्य सभी शिष्यों के दरवाजे अभी भी कसकर बंद थे, शायद अभी भी अपने सपनों में गहरी नींद सो रहे थे। छोटी काली बिल्ली ने अपनी आंखें सिकोड़ ली। कल रात उसके खिलाफ उसका असहनीय स्वभाव गायब हो गया था, लेकिन उसकी जगह कड़कड़ाती ठंड ने ले ली थी। कियाओ चू काली बिल्ली की ओर मुड़ा और उसे अपनी बाहों में लेने के लिए झुका। उसने अपने शरीर को नीचे करते हुए छोटी काली बिल्ली की ठंडी और शांत आंखों को देखा और उसे अचानक एक दृष्टि मिली। उसके सामने कोई छोटी काली बिल्ली नहीं, स्वयं अदिति खड़ी थी। वो आंखें, उनका लुक बिल्कुल वैसा ही था। उन आंखों में घूरते हुए कियाओ चू में अचानक इसे ले जाने की हिम्मत नहीं रही। इसने किसी तरह उसे महसूस कराया कि वह अदिति को गोद में ले रहा होगा। छोटी काली बिल्ली ने इस बार अपने पंजों को नहीं बढ़ाया, लेकिन कियाओ चू के बगल में आने के लिए शालीनता से भागा और एक बड़ी छलांग के साथ वह फुर्ती से कियाओ चू के कंधों पर उतरा और उसका चिकना बिल्ली जैसा आकार उसके कंधों पर आराम से बैठ गया। छोटी काली बिल्ली चुप रही। उसके पंजे कियाओ चू के कपड़ों में हल्के से दबे हुए थे और अपनी ठुड्डी ऊपर करके बैठ गई। आंखें अभी भी स्पष्ट रूप से ठंडी थी। क्या दृश्य है! मुझे ऐसा क्यों लगता है कि तू और तेरा स्वामी एक ही सांचे से बने हैं? वे आंखें और व्यक्तित्व उसके मालिक की प्रतिकृति मात्र थे। हालांकि कल रात काली बिल्ली ने अलग तरह से प्रतिक्रिया दी थी। उसके पास अपनी शंकाओं को दूर करने का समय नहीं था। कियाओ चू ने भोर से पहले अभी भी गहरे आसमान का उपयोग किया और हुआ याओ के क्वार्टर की ओर तेजी से बढ़ा। हुआ याओ अभी भी गहरा सपना देख रहा था जब एक जोरदार दुर्घटना ने उसे अचानक जगा दिया। वह तुरंत उठकर बैठ गया और उस बदमाश को घूरने लगा जो सीलबंद खिड़की से टूट गया था। भाई हुआ। सुबह छोटी काली बिल्ली को लाने के बाद कियाओ चू ने कहा जब उसने अपने कपड़ों पर सुबह की ओस से मुक्त होने के लिए खुद को थपथपाया। वे कपड़े देखने योग्य थे और वह उन्हें बहुत संजोता था। हुआ याओ ने अपनी कनपटियों को रगड़ा, सिरदर्द महसूस हो रहा था। उसने अपने भीतर के आग्रह को अपने पास मौजूद हर चीज से दबा दिया, मौत के लिए उसके सामने ट्विट का गला घोंट दिया। क्या वह आम लोगों की तरह बर्ताव नहीं कर सकता था? दस्तक देने वाले लोग। हुआ याओ ने अपने गुस्से को निगल लिया, उसकी आंखें चिकने काले रूप की ओर खिंची चली आईं। जब कियाओ चू खिड़की से अंदर घुसा था तो छोटी काली बिल्ली उसके कंधों से कूद गई थी और फुर्ती से टेबल के बगल में आ गिरी थी। यह अब सीधे हुआ याओ का सामना कर रहा था जो अभी भी बिस्तर पर बैठा था। यह है, हुआ याओ असाधारण रूप से शांत काली बिल्ली को देखकर भौचक्का रह गया। कियाओ चू एक कुर्सी पर गिर पड़ा और मुस्कुराते हुए बोला, छोटी अदिति ने मुझे इसे लाने के लिए कहा। उसने किन यू के साथ बैठक के लिए बिल्ली को साथ लाने के लिए कहा। भाई हुआ, आपको क्या लगता है कि बिल्ली को साथ लाने का क्या महत्व है? यहाँ तक कि हुआ याओ भी इस बार चकित था। अपने तेज और बुद्धिमान दिमाग के साथ वह अचंभित था। बैठक के लिए छोटी काली बिल्ली को लाने के लिए अदिति के इरादे का एक अच्छा कारण सोचने में असमर्थ था। और कोई तैयारी नहीं, सिर्फ बिल्ली लाने की।
जैसा कि हुआ याओ एक कारण सोचने के लिए अपना दिमाग लगा रहा था, बिल्ली जो उन्हें ठंडेपन से देख रही थी, उसने अचानक बोलने के लिए अपना मुंह खोल दिया। किन्यू कब आ रहा है? ठंडी, स्पष्ट आवाज उनके लिए बेहद परिचित थी और ऐसा लग रहा था जैसे अचानक बिजली गिरी हो, उनकी आत्मा सदमे में उनके शरीर से लगभग उड़ गई हो। वह बिल्ली बात कर सकती थी और अदिति की ठीक वैसी ही आवाज में। कियाओचू अपनी कुर्सी से लगभग गिर गया, उसका मुंह खुला हुआ था। हुआ याओ कोई बेहतर नहीं कर रहा था, वह के में बदल गया था कांग जू और उनका एक्सप्रेशन बिल्कुल भयानक लग रहा था। छोटी अदिति अपनी आवाज वापस पाने से पहले कियाओचू का हैरान चेहरा काफी देर तक जम गया और उसने झिझकते हुए पूछा, हम? छोटी काली बिल्ली ने सकारात्मक उत्तर दिया। कियाओचू अभी भी अपने आप को अंदर से चीखता हुआ महसूस कर रहा था। भाई हुआ, मुझे एक बार मारो, देखो कि क्या मैं सपना देख रहा हूँ। कियाओचू अपना दिमाग खो रहा था। हुआ याओ ने उल्लास के साथ निमंत्रण स्वीकार किया और उसके चेहरे पर जोरदार थप्पड़ मारा। वह बड़ा थप्पड़ अगले पीक में लगभग सुना जा सकता था। क्या उसे चोट लगी? हुआ याओ ने चालाकी से पूछा, अपना बदला लेने के बाद बेहतर महसूस कर रहा था। कियाओ चू ने उसके लाल गर्म जलते हुए गाल पर अपना हाथ रखा और लगभग रोते हुए कहा, यह वास्तव में चोट लगी है। काली बिल्ली। नहीं, विशेष रूप से अदिति जिसने छोटी काली बिल्ली के शरीर को अपने कब्जे में ले लिया था, चुपचाप याओचू और हुआ याओ की हरकतों को देख रही थी। उसकी आंखें शांत थी, भावनाओं की कोई लहर नहीं दिख रही थी। कोई नहीं जानता था कि वह लिटिल ब्लैक अपनी आत्मा की अदलाबदली कर सकती है। उनके विलय के बाद उसने महसूस किया कि वे दोनों आत्माएं बदल सकते हैं, लेकिन कुछ जोखिमों के साथ। छोटी काली बिल्ली की आत्मा अदिति के शरीर को सहन करने में सक्षम नहीं थी और जब अदिति छोटी काली बिल्ली के शरीर में थी तो उसका अपना शरीर बहुत जोखिम में होगा, क्योंकि उस समय यदि कोई उसके शरीर को हानि पहुंचाए तो वह रक्षाहीन होगी। इसके अलावा आत्मा के आदान प्रदान के दौरान अदिति छोटी काली बिल्ली के शरीर को काले जानवर में बदलने में सक्षम नहीं होगी। यह कहा जाना चाहिए कि आदान प्रदान को अंजाम देने से छोटी काली बिल्ली और उसके दोनों के लिए बहुत बड़ा जोखिम पैदा हो गया। आत्मा का आदान प्रदान तभी किया जा सकता है जब दोनों शरीर और संपूर्ण और पूर्ण हो। जब उसका नया जन्म हुआ तो अदिति का शरीर बुरी तरह से क्षतविक्षत हो गया था और वह आत्मा का आदान प्रदान करने में सक्षम नहीं थी। छोटी काली बिल्ली की आत्मा एक मानव शरीर को बनाए रखने में असमर्थ होती और उसकी आत्मा शरीर के साथ मर जाती और अदिति अपना पूरा जीवन छोटी काली बिल्ली के शरीर के भीतर कैद कर लेती और बदलने में असमर्थ होती। इस बार अदिति ने कियाओ चू के प्रति अपने भरोसे के आधार पर इस तरह की कार्रवाई का फैसला किया था। हो सकता है कि उन्होंने लंबे समय तक सहयोग न किया हो, लेकिन इस अवधि के दौरान उनकी बातचीत के आधार पर वह जानती थी कि गठबंधन के इस अवधि के दौरान उन दोनों पर भरोसा किया जा सकता है। फिर भी वह उन्हें आत्मा विनिमय में शामिल खतरों और जोखिमों के बारे में बताने का इरादा नहीं रखती थी ताकि उन्हें कोई विचार प्राप्त करने से रोका जा सके। इसके अलावा उसे नुकसान पहुंचाने से उन्हें यहाँ कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। अदिति ने जो भी कार्य किया उस पर बहुत ध्यान से और सावधानीपूर्वक विचार किया गया था और बार बार विचार विमर्श किया गया था। वह निश्चित होने के बाद ही अपना कदम उठाएगी।
और उसका शांत शांत अब कियाओ चू और हुआ याओ को और अधिक अवाक छोड़ दिया। भले ही छोटी काली बिल्ली एक रिंग स्पिरिट नहीं थी और एक मानव आत्मा के साथ घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई थी, कोई और आत्मा विनिमय करने में सक्षम नहीं था। अदिति की कार्रवाई ने कियाओ चू और हुआ याओ की धारणा को पूरी तरह से बदल दिया था कि दुनिया में चीजें कैसे काम करती हैं। एक लंबी असहज चुप्पी के बाद हुआ याओ आखिरकार ठीक हो गया और उसने छोटी काली बिल्ली को देखा, उससे बात करने की बहुत कोशिश कर रहा था जैसे वह अदिति से बात कर रहा हो। आप सुनना चाहते हैं कि किन यू को क्या कहना है? हुआ याओ ने पूछा। काली बिल्ली ने सिर हिलाया, असाधारण रूप से सुंदर लग रही थी। मुझे के, के प्रति किन यू की सहनशीलता के स्तर को आंकने की जरूरत है कांगजू। चूंकि परिस्थितियां बदल गई थी, वह के का उपयोग करना चाहती थी कांगजू की पहचान इसकी पूरी हद तक। मैं समझता हूँ, हुआ याओ समझ गया कि कांग किन यू के साथ जू की मुलाकात किसी तीसरे व्यक्ति को उपस्थित नहीं होने देगी। लेकिन अगर यह केवल एक छोटी काली बिल्ली होती तो किन यू कितना भी सावधान क्यों न हो, उसे किसी भी चीज पर संदेह नहीं होता क्योंकि इससे पहले किसी ने भी किसी इंसान के बारे में नहीं सुना था कि वह किसी जानवर के साथ आत्माओं की अदला-बदली कर सके। जब आसमान हल्का हुआ तो कियाओ चू चला गया और अदिति के दरवाजे के बाहर खड़ा हो गया। हुआ याओ और अदिति हिडन क्लाउड पीक के भीतर प्रभु किन यू के आगमन की प्रतीक्षा कर रहे थे। जब किन you hidden cloud peak पर दिखाई दिए तो नए रंगरूटों को आश्चर्य हुआ। उन्होंने अपनी आंखों में आराधना के साथ प्रभु के पीछे टैग किया। किंग यून कबीले की ताकत के पीछे जो आदमी है वह पूरे देश में चिकित्सा में सबसे उच्च कुशल होने का दावा करता है। किंग यून कबीले के शासकों की पीढ़ियों के दौरान वे सभी चिकित्सा में असाधारण कौशल रखते थे। शुरुआती दिनों में किंग यून कबीले के संस्थापक व्यापक रूप से प्रसिद्ध चमत्कार चिकित्सक थे और उन्होंने किंग यू कबीले की स्थापना के बाद और पीढ़ियों से भूमि के लोग दुनिया के शीर्ष चिकित्सक के नाम को टैग करने के लिए आए थे। किंग यून कबीले के सेवारत शासक लगभग हर दिन लोग बिना बुलाए ही आ जाते थे, उम्मीद करते थे कि किन यू उनके दर्द और बीमारियों को कम करने में उनकी मदद करेंगे। उपचार और चंगाई की उच्च मांग के अलावा कई अन्य लोग अमृत के लिए उसके पास उमड़ पड़े। अमृत की चिकित्सा और खेती कभी अलग नहीं होती थी और कुशल चिकित्सकों के पास हमेशा एक अमृत या दो के लिए अद्वितीय व्यंजन होते थे। किंग यून कबीले में यह माना जाता था कि किन यू के उपचार कौशल एक व्यक्ति को मृत्यु के कगार पर वापस ला सकते हैं और उसके सभी घावों को दूर कर सकते हैं। उनके अमृत की बहुत मांग थी क्योंकि लोग बीमारियों और बीमारियों के शिकार होने के लिए बाध्य थे और बीमार बीमार या गंभीर रूप से घायल भी किंग यून कबीले की लंबी कठिन यात्रा से बचने में सक्षम नहीं हो सकते थे। इसके अलावा किन यू ने अपने उपचार कौशल को केवल एक महीने में सिर्फ एक रोगी तक बढ़ाया और उस विशेषाधिकार की अत्यधिक मांग की गई। जब तक उनके हाथ में ऐसा कुछ नहीं था जिसकी किंग यून कबीले ने मांग की थी, वह अवसर आमतौर पर ज्यादातर लोगों की पहुंच से बाहर था। किन यू को अपनी औषधीय विशेषज्ञता उधार देने के लिए समझाने के लिए कई विशेषज्ञ प्रतिपादकों ने स्थानीय भाड़े के सैनिकों के रूप में सेवा करने के लिए किंग यून कबीले के भीतर रहने के लिए स्वेच्छा से काम किया और अनगिनत अमीर परिवारों ने उस सुरक्षा की भावना के लिए विशाल धन के साथ भाग लिया जो अमृत ने दिया था।
लोगों की नजरों में किंग युन कबीले के शासक के पास चिकित्सा में सिर्फ उनकी विशेषज्ञता ही नहीं थी। न केवल किंग युन कबीले के सार्वभौम की उपचार विशेषज्ञता की अत्यधिक मांग की गई थी, लोगों ने उसे प्रभावित करने के लिए सिर्फ किंग युन कबीले के शिष्य के रूप में स्वीकार किए जाने के लिए संघर्ष किया। युवा किन यू पर एक स्थायी छाप छोड़ने के लिए उत्सुक थे और के, के बारे में सोचा होगा। कांगजू का कुटिल चेहरा उनके मन में छा गया और उन्होंने कुछ समय बाद हार मान ली। किन यू का सौम्य चेहरा हिडन क्लाउड पीक के भीतर चलते हुए धीरे से मुस्कुराया और उनकी उत्कृष्ट लेकिन सामंजस्यपूर्ण उपस्थिति ने उनके और सम्मानित शिष्यों के बीच एक दूरी बना दी और उनमें से कई ने किन यू की हावी हवा का अनुकरण करने का प्रयास करने की कसम खाई। प्यारी आंखों की भीड़ के नीचे किन यू के, के पास आया कांग जू का क्वार्टर और प्रवेश किया। उसके चेहरे पर मुस्कान तुरंत गायब हो गई और उस सौम्य चेहरे पर बादल छा गए। उसकी भौहें टेढ़ी हो गई, उसकी खराब मनोदशा और नाराजगी स्पष्ट थी। उसका चेहरा काला पड़ गया। किन यू तेजी से आगे की ओर बढ़ा, चारों ओर के रास्ते से परिचित लग रहा था। वह क्षणों में स्टडी में खड़ा हो गया कि कांगजू अपने प्राचीन ग्रंथों के माध्यम से फ्लिप करते हैं। एक धमाके के साथ किन यू ने दरवाजा बंद कर दिया। हुआ याओ ने अपनी मेज के पीछे से देखा, उसका घिनौना चेहरा एक भयानक मुस्कान में बिखर गया। एक छोटी सी काली बिल्ली आलसी ढंग से डेस्क पर लेटी हुई थी, उसकी आंखें बंद थी, ऐसा लग रहा था जैसे वह गहरी नींद में सो रही हो। आज हमारे महाराजा का मूड खराब लग रहा है, हुआ याओ ने के की नकल करते हुए कहा। कांगजू का व्यंग्यात्मक लहजा। मैं चाहता हूं कि तुम मेरे लिए एक ऐसा जहर गढ़ो जो लोगों को मौत से भी बदतर बना दे और अकल्पनीय भयानक पीड़ा दे। किन यू का चेहरा स्पष्ट घृणा से विकृत हो गया था और उनके शब्द विष से टपक रहे थे। ओह, किसके लिए? हुआ याओ ने हल्के से पूछा। किन यू ने एक गहरी सांस ली, अपने सीने में उठे गुस्से को दबाते हुए। यू यान और एल्डर जियांग मर चुके हैं। हुआ याओ एक पल के लिए ठिठक गया। किन यू यान जिस किन यू के बारे में बात कर रहे थे वह उनकी इकलौती बेटी थी। उसने अपनी इस बेटी को लाड़ प्यार और बिगाड़ दिया था और उसे वह सब कुछ देने के लिए अपनी शक्ति के भीतर सब कुछ किया जो वह कभी चाहती थी। किंग यून कबीले की सबसे बड़ी मिस के रूप में किन यू यान कबीले की प्यारी थी और हर किसी से प्यार करती थी और उसका सौम्य और सुंदर रूप किन यू की लगभग सटीक प्रतिकृति थी। हुआ याओ की किन यू यान के साथ पहले मुठभेड़ हुई थी जब वह पहली बार नक्शे की तलाश में हिडन क्लाउड पीक में घुस गया था। जब उसने किन यू यान और के को देखा तो वह छाया में छिपा हुआ था। कांग जू अंडरग्राउंड चैम्बर में भोले भाले युवकों को सता रहा। उसका खूबसूरत चेहरा कपटी नकाब था के साथ मिलीभगत से काम कर रहा था कांगजू। उसने के, के विपरीत एक विपरीत प्रदर्शन किया। कांगजू उसके चेहरे पर सौम्य दयालुता और सौम्यता का झूठा चेहरा किन यू की तरह, लेकिन गुप्त रूप से नृशंस कर्मों का पक्षकार था, साथ में भयानक और भयावह दिखने वाले के कांगजू। यू की आंख के बहुत कीमती सेब के रूप में वह इतनी अचानक कैसे मारी गई? मेज पर छोटी काली बिल्ली ने अपने कान फड़फड़ाए और अपनी आंखें धीरे से खोली और नफरत की एक झिलमिलाहट चमक उठी क्योंकि उसने कमरे में अपनी ठंडी टकटकी लगा ली और वे आंखें किन यू से गुजरी। किन यू को उम्मीद से पहले ही किन यू यान की मौत की खबर मिल गई थी। क्यूई के दुस्साहसी छोटे साम्राज्य ने हमारे खिलाफ इस तरह का उपहास करने का साहस किया।
उस बेकार नो गुड जून फैमिली ने वास्तव में मेरी बेटी को मारने की हिम्मत की। मैं चाहता हूं कि पूरा परिवार मर जाए और एक हजार टुकड़े हो जाए। के कांगजू, मुझे अपने जीवन के काम का सबसे अच्छा जहर दो। मैं चाहता हूं कि जून परिवार और क्यूई शाही परिवार को मेरी बेटी के साथ दफनाया जाए। किन यू का जबड़ा कसकर जकड़ा हुआ था क्योंकि उसका गुस्सा उस पर काबू पाने की धमकी दे रहा था। वह अब युवा नहीं था और पहले से ही अधेड़ उम्र का था और उसके पास केवल किन यू यान थी, जो उसकी सबसे प्यारी इकलौती बेटी थी। उनकी सबसे प्यारी बेटी की क्यूई के दूर के साम्राज्य में क्रूरता से हत्या कर दी गई थी और अपमान और क्रोध ने क्यूई साम्राज्य पर हमला करने और अपने दुश्मनों को टुकड़े टुकड़े करने के लिए एक बल का नेतृत्व करने के लिए एक मजबूत आग्रह किया। यू की शेखी सुनने के बाद हुआ याओ हैरान रह गया और उसके दिमाग में एक अविश्वसनीय धारणा घर कर गई। जैसे जैसे उसका शक गहराता गया, उसने काली बिल्ली की तरफ सहजता से देखा। अदिति ने वही नाम साझा नहीं किया। और क्या कियाओ चू पहली बार अदिति से उसी शाही शहर क्यूई में नहीं मिला था? हुआ याओ इस बात को लेकर उत्सुक था कि किस वजह से अदिति को किंग यून कबीले के लिए इतनी गहरी नफरत थी कि वह उनमें से सभी को खत्म करना चाहती थी। अब ऐसा लग रहा था कि अगर उसका शक सही था तो अदिति जून परिवार से निकटता से जुड़ी हुई थी जिसने किन यू यान को मार डाला था और किंग यून कबीले को खत्म करने का अदिति का इरादा पहले दुश्मन पर वार करना था जबकि वे तैयार नहीं थे। उस परिदृश्य में यदि किंग यून कबीला बना रहता है तो जून परिवार का सर्वनाश हो जाएगा। वर्किंग पार्टनर के रूप में भले ही अदिति को जून परिवार से जोड़ा गया हो, हुआ याओ ने अदिति की ओर से आगे की जांच करने का फैसला किया। आपको ऐसा करने की आवश्यकता नहीं है। क्या किंग यून कबीले के कुछ अत्यधिक कुशल निवासी भाड़े के सैनिक उन्हें पूरी तरह से कुचलने के लिए पर्याप्त नहीं होगी? यू के गले से एक ठंडी हंसी निकल गई। एक सीधी मौत उनके लिए बहुत आसान होगी। मैं चाहता हूं कि उन्हें मौत से भी बदतर भाग्य का सामना करना पड़े। मैं उन्हें क्विंग यून कबीले में वापस लाऊंगा और उस पीड़ादायक पीड़ा को महसूस करूंगा जो मैं उन पर डालूंगा और उन्हें मारने की भीख मांगूंगा। इससे कम कुछ भी मेरे दिल में क्रोध और घृणा को शांत नहीं कर सकता। मेरी बेटी को मारने वालों को धरती पर चलने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। यदि उसके हत्यारों को असहनीय यातना नहीं दी जाती तो उसकी बेटी की आत्मा को शांति नहीं मिलती। हुआ याओ ने कथित सहमति में सिर हिलाया। छोटी काली बिल्ली के भीतर अदिति आत्मा ने किन यू की बातें सुनकर अपनी आंखें सिकोड़ ली। यह जानने के बाद कि किन यू का क्यूई साम्राज्य में बल भेजने का इरादा नहीं था, उसने हुआ याओ के विचारशीलता के भाव की सराहना की। लेकिन अगर उसने किया भी तो अदिति अप्रभावित थी। तथ्य यह है कि उसने क्यूई साम्राज्य को छोड़ने का साहस किया, इसका मतलब था कि उसे पूर्ण विश्वास था। इससे पहले कि वह किंग यून कबीले को मिटा देती, किन यू ने चाहे किसी को भी भेजा हो, वे जून परिवार पर उंगली नहीं उठा पाएंगे। यह सिर्फ कुछ लोगों को मार रहा है, मैं इससे सहमत हो सकता हूँ। लेकिन बदले में मुझे चाहिए कि आप मेरी एक शर्त से सहमत हो। हुआ याओ ने पूछा, उसकी आंखें किन यू को गौर से देख रही है। क्या है वह? किन यू ने भौहें चढ़ाते हुए पूछा।
उसका दिमाग किन यू यान के लिए बदला लेने के लिए तैयार था और वह केई की किसी भी शर्त के लिए सहमत होगा कांग जू चाहता था। हुआ याओ थोड़ा और आत्मविश्वासी हो गया और वह मुस्कुराया, मैंने इसे एक शर्त कहा होगा, लेकिन वास्तव में आपकी बेटी का बदला लेना मेरे लिए एक आवश्यकता है। मेरी राय में जियांग चेन क्विंग को मारने में सक्षम बहुत से लोग नहीं हैं, और अगर मेरी याददाश्त सही ढंग से काम करती है तो जियांग चेन क्विंग और सबसे बड़ी मिस के प्रतिनिधिमंडल के साथ कई उच्च कुशल प्रतिपादक भी आए थे और वे सभी मारे गए थे। इससे मुझे संदेह होता है कि क्यूई साम्राज्य के पास विशेषज्ञ है। मुझे यकीन है कि आप जानते हैं कि कुशल लोगों पर जहर का प्रभाव कमजोर हो जाता है और वे जितने अधिक कुशल होंगे, प्रभाव उतना ही कमजोर होगा। यदि आप अपनी बेटी की मौत का बदला लेना चाहते हैं तो आपको इसमें मेरी मदद करनी होगी। किन्यू ने हुआ याओ को देखा और अधीरता से कहा, तुम्हें मुझसे क्या चाहिए? बस मुझे सीधे बताओ। हुआ याओ हल्के से हंसे और कहा, यह वास्तव में बहुत आसान है। नई भर्तियां बहुत कमजोर हैं और मैंने अपने शोध के लिए प्रायोगिक नमूने के रूप में उनका उपयोग करने में रुचि खो दी है। मैं उनसे पर्याप्त परिणाम प्राप्त करने में सक्षम नहीं हूँ। बारह शिखरों के भीतर के शिष्य कुशल हैं और उन्होंने अपने शरीर का हमेशा पालन पोषण और विकास किया है। उनकी आध्यात्मिक शक्तियां भले ही विशेषज्ञ व्याख्याताओं के समानांतर न हो, लेकिन उनके शरीर की स्थिति कई अन्य लोगों की तुलना में बहुत बेहतर है। अगर मैं अपने जहर का प्रयोग करने के लिए उनका उपयोग कर सकता हूं, तो परिणाम इसके प्रभावों का अधिक सटीक प्रतिबिंब देंगे और आपकी बेटी की हत्या करने वाले लोगों पर अधिक पीड़ादायक पीड़ा पहुंचाएंगे। क्या आप सहमत नहीं होंगे? हुआ याओ के शब्दों ने किन यू को एक लंबे समय के लिए झिझकने पर मजबूर कर दिया, जब वह उस घृणित चेहरे की ओर मुड़ा, जैसे ही शब्द उसमें डूब गए। युन कबीले के शिष्यों का उपयोग करना चाहते हैं? किन यू की आवाज ठंडी हो गई थी। हुआ याओ ने जोर दिया, क्यों नहीं? किंग युन कबीले के बहुत सारे शिष्य हैं। अगर मैं उनमें से प्रत्येक चोटी से अलग अलग उनमें से कुछ चुन लूं तो वैसे भी इससे उन्हें ज्यादा नुकसान नहीं होगा। निश्चिंत रहें कि मैं आप में से किसी को निशाना नहीं बनाऊंगा। के कांगजू, आप इस बार कुछ ज्यादा ही दूर जा रहे हैं। किन यू गुस्से में उठ खड़ा हुआ। किया के कांगजू पता है कि वह क्या मांग रहा था? किंग के औपचारिक रूप से स्वीकृत शिष्यों का उपयोग करना यून कबीले अपने जहर के लिए प्रयोग के रूप में और वह अन्य बड़ों के शिष्यों का उपयोग करने का लक्ष्य बना रहा है। यह दूसरे बुजुर्गों के मुंह पर करारा तमाचा होगा। यून कबीले के इनर हाउस के सभी शिष्यों को पता था कि हिडन क्लाउड पीक किस तरह की जगह है। यदि उन्हें ऐसे ही ले जाया गया तो संबंधित बड़ों के अन्य शिष्य अपने स्वयं के गुरुओं को कैसे देखेंगे? हुआ याओ ठंडेपन से हंसा, किंग यून कबीले में मेरे अधिकार की तुलना तुमसे नहीं की जा सकती। मैं आपके अनुरोध को पूरा करने की अनुमति मांग रहा हूं और मुझे वास्तव में आपके अधिकार की आवश्यकता होगी। सत्ता जो किंग युन कबीले के शासक के पद के साथ आई थी, जो कि आपकी कमान बन गई थी। यदि आप उस अधिकार के लिए लालायित नहीं थे तो किंग युन कबीले के संप्रभु की प्रतिष्ठित स्थिति शायद cloud trading peak mu Chen के हाथों में आ गई होगी। हुआ याओ ने के की नकल की कांग जू की तीखी हाई पिच आवाज पूरी तरह से। हुआ याओ के स्पष्ट आग्रह ने किन यू को पीला पड़ गया और उसने अपनी मुट्ठी कसकर पकड़ ली। अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल करते हुए किन यू ने नापाक के का मुंह तोड़ देने की बढ़ती हुई इच्छा को नीचे धकेल दिया। कांग जू जिसने उन धमकी भरे शब्दों का उच्चारण किया था।
के को मारने के लिए बहुत ललचा गया था कांगजू को अनगिनत मौकों पर, लेकिन उन्होंने खुद को दो अच्छे कारणों से रोक लिया था। एक था वह के कांगजू ने किन यू की साजिश का सबूत तब दिया जब उसने अपने ही मास्टर को जहर दे दिया था, और दूसरा कारण यह था कि के कांगजू विष से अत्यंत निपुण थे। यद्यपि वह किसी भी आध्यात्मिक शक्तियों से सुसज्जित नहीं था, असंख्य विष के कांगजू अपने आप में छिप गया, कहीं ऐसा न हो कि वे दोनों एक साथ नष्ट हो जाएं। इन दो कारणों में से दोनों ने किन यू का हाथ पीछे किया और यहाँ तक कि उसे के, के अधीन होने के लिए मजबूर किया। कांगजू कुर्सी पर वापस बैठने से पहले किन यू ने एक लंबी सांस ली। मुझे यकीन है कि आपको एहसास हो गया होगा कि अगर मुझे आपके अनुरोध को स्वीकार करना है तो मैं अन्य बड़ों को जवाब नहीं दे पाऊंगा। के लिए झुकना कांगजू की धमकी किन यू के पास पालन करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। मैं इसे हमारे लिए काम करने के लिए कैसे और क्या करना है, इसका फैसला करने के लिए हम अपने संप्रभु पर छोड़ देंगे। हुआ याओ ने किन यू के व्यवहार में बदलाव के बाद भी हिलने से इनकार कर दिया। वह के नहीं था कांगजू और उसने परवाह नहीं की अगर उसने किन यू को नाराज किया, भले ही उसने किन यू को इसके लिए मारना चाहा हो। हुआ याओ के लिए केवल एक चीज मायने रखती थी कि क्या वह किंग युन कबीले के भीतर अराजकता फैला सकता है। किन यू ने के पर गुस्से से देखा कांगजू और काफी देर तक चुप रहे, इससे पहले कि वह अंत में बोले, ठीक है, मैं इसे करने के लिए सहमत, लेकिन आपको वादा करना होगा कि आप किसी भी बुजुर्ग के प्रत्यक्ष शिष्य को स्पर्श नहीं करेंगे और आपको कम से कम समय में मुझे जहर देना होगा क्योंकि मैं इंतजार करने से इनकार करता हूँ। अपनी बेटी की हत्या का बदला लेने की इच्छा से अंधा हो गया और के के अधीन हो गया कांगजू की स्पष्ट धमकी। किन यू के पास के को देने के अलावा कोई विकल्प नहीं था कांगजू की अनुचित मांगे। हालांकि किन यू को पता था कि के कांगजू की मांग से उन्हें अन्य बड़ों से बहुत प्रतिरोध और गुस्सा आएगा, फिर भी उन्हें विश्वास था कि किंग युन कबीला मजबूती से उनके नियंत्रण में था और यहाँ तक कि बड़ों की नाराजगी भी कुछ भी विनाशकारी नहीं लाएगी। किन यू का अहंकार जल्द ही उसे अपने ही शब्दों को खाने पर मजबूर कर देगा। उसने सोचा था कि यद्यपि के कांगजू अहंकारी हो रहा था, वह मर्यादा जानता था और मर्यादाओं को नहीं लांघता था। उसे पता ही नहीं चला कि कांग उसके पहले जू को एक अलग व्यक्ति के साथ बदल दिया गया था और यह व्यक्ति हुआ याओ अदिति के साथ मिलकर तबाही मचाने और किंग युन कबीले को अराजकता में डुबोने के अलावा और कुछ नहीं चाहता था जैसा उन्होंने कभी नहीं देखा था। निश्चिंत रहें, मुझे यकीन है कि आप इससे संतुष्ट होंगे। उसका उद्देश्य हासिल हो गया। हुआ याओ ने उसके बाद ज्यादा कुछ नहीं बोला और सिर्फ सहमति में अपना सिर हिलाया क्योंकि किन यू ने शेखी बघारना जारी रखा, लेकिन उसके दिल में वह चुपचाप हंस रहा था। जून परिवार और क्यूई के सम्राट के लिए उनकी सभी भव्य योजनाओं के बावजूद किन यू को पता नहीं था कि ठीक उसके सामने वह व्यक्ति जिसके साथ वह अपनी योजनाओं को साझा कर रहा था, वहीं किंग युन कबीले में उसके निधन की साजिश रच रहा था। किन यू के जवाब से संतुष्ट होने के बाद वह जाने के लिए उठा। जैसे ही किन यू अध्ययन के दरवाजे के पास पहुंची, हुआ याओ ने अचानक कहा, उस नक्शे को सुरक्षित रखना याद रखना। किन यू के कदम धीमे हो गए और वह एक पल के लिए ठिठक गया जैसे ही उसकी पीठ सीधी हुई। थोड़ी देर चुप रहने के बाद उसने धीरे से जवाब दिया, मुझे पता है, यह बहुत सुरक्षित है।
किन यू ने तब हुआ याओ की ओर पीठ की थी या हो सकता है कि उसने खुशी की एक चमक पकड़ी हो जो हुआ याओ की आंखों में संक्षिप्त रूप से दिखाई दे रही थी जब उसने जवाब दिया। किन यू चला गया और केवल हुआ याओ कमरे में छोटी काली बिल्ली के साथ अकेला रह गया। चुप्पी व्याप्त हो गई और अंत में हुआ याओ ने अपना सिर उसकी हथेली पर रख दिया और छोटी काली बिल्ली को देखा जो इस सब के दौरान चुप रही और पूछा, क्या किन यू यान और जियांग चेन किंग की हत्या के पीछे तुम्हारा परिवार था? अदिति ने अपने प्यारे सिर को घुमाया और शांति से हुआ याओ को देखा। हुआ याओ के तेज दिमाग के साथ उसके लिए तथ्यों को एक साथ जोड़ पाना मुश्किल नहीं था। वह मैं था, उसने ईमानदारी से जवाब दिया। हुआ याओ उसके ईमानदार जवाब से अचंभित रह गया और अचानक जोर से हंस पड़ा। तो इसीलिए तुम किंग युन कबीले का सफाया करना चाहते थे। आपने आज की घटनाओं के इस समय होने की उम्मीद की थी। आपने तर्क दिया कि अगर किन यू को आपके करने से पहले प्रतिक्रिया करने की अनुमति दी जाती है तो आपके पास जवाबी कार्रवाई करने के लिए अपर्याप्त शक्ति होगी और आपने किंग यून कबीले को इससे एक कदम पहले मिटा देने का फैसला किया है। हाँ, अदिति ने सरलता से कहा। हुआ याओ ने छोटी काली बिल्ली को गौर से देखा। ठंडी आंखों की उस जोड़ी के माध्यम से वह उस छोटे से शरीर के भीतर आत्मा की एक झलक पाने में सक्षम प्रतीत हो रहा था। यून कबीले के साथ मामला सुलझने के बाद यदि आपके पास समय हो तो क्या आप हमारे साथ वापस जाएंगे? उसने सोचा, इतनी कम उम्र में और इतना शांत और सावधानीपूर्वक दिमाग रखने के लिए एक अविश्वसनीय संयोजन के लिए बनाया गया। क्या मैं पहले से ही इसके लिए सहमत नहीं था? काली बिल्ली ने अपनी आंखें सिकोड़ ली और मेज से कूद गई। किन यू की के, के लिए कोई सीमा नहीं थी कांग जू की कृपालु मांगे, जब तक कि इससे प्रभुसत्ता के रूप में उसकी स्थिति को खतरा न हो। हम अन्य चोटियों में कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र हैं, वैसे भी हम चाहते हैं। इस अवसर को मत गंवाओ। अदिति ने इन शब्दों को पीछे छोड़ दिया और काली बिल्ली के शरीर के साथ फुर्ती से छलांग लगा दी। हुआ याओ ने अपनी आंखों के सामने काली बिल्ली को छलांग लगाते हुए देखा और उस दुर्लभ पल में उसकी मुस्कान उन आंखों तक पहुंच गई। यदि यह अदिति होती तो वह दवा का उत्पादन करने में सक्षम हो सकती थी। किन यू यान की मौत की खबर से किन यू का गुस्सा लगभग बेकाबू हो गया था और वह जून परिवार और क्यूई के शाही परिवार पर उन्मादी बदला लेने के लिए इंतजार नहीं कर सकता था, इस हद तक कि उसने अपने हत्यारों को अकल्पनीय पीड़ा दी थी। सपने में भी इकलौती बेटी, उसके लिए दुख की बात है। उन सपनों में उसने कभी सोचा भी नहीं था कि वही अदिति जो उसकी प्यारी बेटी की मौत के लिए जिम्मेदार है, किंग यून कबीले में वही थी जब उसने अपना बदला लेने की साजिश रची थी तो उसकी हर बात सुन रही थी। किन यू जून परिवार का सफाया करना चाहता था और अदिति का इरादा पूरे किंग यून कबीले को दफनाने का था। एक छिपा हुआ था और दूसरे ने अपने दुश्मन को देखने के लिए सब कुछ उजागर कर दिया था। खेल ठीक यही बादल वाली चोटियों की गहरी खाई में शुरू हुआ। किंग यून कबीले की ताकत ने अदिति को कोई गलती नहीं करने दी। अगर वो किंग यून कबीले को पूरी तरह से खत्म करने में विफल रही तो यह जून परिवार के लिए अचूक विनाश होगा। कियाओ चू की चौकस निगाहों के तहत अपने कमरे में दाखिल हुई और अपनी आत्मा को वापस अपने मूल शरीर में बदल लिया। वापस अपने शरीर में अदिति धीरे से उठ बैठी, उसकी आंखों में कोई भाव नहीं था। छोटी काली बिल्ली अपनी गोद में लेटी हुई थी, काफी थका हुआ महसूस कर रही थी क्योंकि उसकी नन्ही आत्मा ने अदिति के बड़े शरीर को बनाए रखने के लिए अपनी ऊर्जा का थोड़ा सा हिस्सा खर्च कर दिया था।
अदिति ने उदित होते सूर्य की खिड़की से गिरी धूप की किरणों को देखा। उसके मिशन की तरह यह अभी चमकना शुरू ही हुआ था। हुआ याओ ने किन यू की प्रारंभिक सहमति प्राप्त कर ली थी और किंग युन कबीले में अराजकता की लहर आने वाली थी। उस अव्यवस्था के बीच अदिति को केवल किंग को ठेस पहुंचाने की आवश्यकता होगी। यूं कबीले हल्के से यहां से आगे अपने कयामत की ओर। बाद में उसी दिन हुआ याओ ने सिनिस्टर के, के रूप में उपस्थिति दर्ज कराई। कांग जू और अदिति और कियाओचू का नेतृत्व किया, उनके दो हाल ही में पसंदीदा शिष्य, और अपने निकटतम पड़ोसी ऐश क्लाउड पीक का दौरा किया। ऐश क्लाउड पीक पहले जियांग चेन किंग के अधीन था। जियांग चेन किंग के निधन के बाद ऐश क्लाउड पीक का संचालन उनके सबसे वरिष्ठ शिष्य गाओ के हाथों में आ गया। ज्यों जब किन यू यान की मौत की खबर आई तो जियांग चेन क्विंग के गुजर जाने की खबर ऐश क्लाउड पीक तक पहुंच गई। चोटी के भीतर सभी शिष्य अभी भी शोक में थे और जियांग चेन किंग के तीन प्रत्यक्ष शिष्य इस बात से तबाह हो गए थे कि वे अपने श्रद्धेय शिक्षक के लिए उचित दफन भी नहीं कर सके। जब हुआ याओ और उनके दो अन्य शिष्य ऐश क्लाउड पीक गांव के सामने आए, जियोंग अपने साथी शिष्यों से बात कर रहा था जिसकी आंखें लाल हो गई थी। देखने पर के कांगजू उसने अपनी आंखों पर हाथ फेरा और अभिवादन में आगे बढ़ा। एल्डर के हुआ याओ ने गांव पर नजर डाली। जियोंग ने खारिज करते हुए कहा, प्रभु के आदेश के तहत मैं यहाँ ऐश क्लाउड में कुछ शिष्यों को हिडन क्लाउड पीक पर मदद करने के लिए चुन रहा हूँ। गांव जियोंग जम गया यह जानकर कि हिडन क्लाउड पीक किस तरह की जगह है। यही वह स्थान था जिससे अन्य शिखरों के सभी शिष्य हर समय बचते थे। न केवल हिडन क्लाउड पीक के आम शिष्य बल्कि के कांग जू के अपने प्रत्यक्ष शिष्यों को अक्सर रहस्यमय तरीके से गायब होने के लिए जाना जाता था और हालांकि अनकहा वे सभी जानते थे कि वे शिष्य कहाँ गायब हो गए थे। अब एल्डर के स्वयं शिष्यों को चुनने के लिए व्यक्तिगत रूप से ऐश क्लाउड पीक से पहले आए थे। अप्रत्याशित मांग ने गांव को बनाया। जियोंग ने महसूस किया कि उसकी रीढ़ में ठंडक दौड़ रही है। कि कांग जू की मदद की परिभाषा का मतलब था कि चुने गए शिष्य जल्द ही अपनी जान दे देंगे। एल्डर के, हमारे मास्टर का अभी अभी निधन हुआ है, क्या आप? गाओ जियोंग की आवाज कर्कश थी और पसीना उसकी पीठ पर दौड़ रहा था। जब जियांग चेन किंग अभी भी आसपास थे तो के के सामने भी उन्हें डरने की कोई बात नहीं थी। कांग जियांग चेन किंग के रूप में जू उनकी पीठ ठोकेंगे। लेकिन जियांग चेन किंग के गुजर जाने के बाद के कांग जू ने ऐश क्लाउड पीक तक आने में कोई समय बर्बाद नहीं किया और मांग की कि वे शिष्यों को उसके हवाले कर दें। यह एक बुजुर्ग की सुरक्षा के बिना चोटी को धमकाने का एक स्पष्ट उदाहरण था। गाओ जियोंग ने अपना गुस्सा व्यक्त करने की हिम्मत नहीं की और केवल के को देख सकता था। कांग जू बेपसी युन कबीले के एक बुजुर्ग के रूप में मैं दुखी हूँ और आपके शिक्षक की ओर से इन गरीब शिष्यों की देखभाल करने की पेशकश कर रहा हूँ। गाओ जियोंग, आप अपनी जगह बेहतर जानते हैं और मैं यहाँ केवल कुछ शिष्यों का चयन करने के लिए हूँ। निश्चिंत रहें, आपको और आपके दो वरिष्ठ साथी शिष्यों को बख्शा जाएगा क्योंकि मैं एल्डर जियांग को उनके पसंदीदा प्रत्यक्ष शिष्यों को कम से कम उनकी विरासत को आगे बढ़ाने के लिए छोड़ने के लिए पर्याप्त रूप से अनुग्रहित हूँ। हुआ याओ ने दबंग घोषित किया।